नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। खबर बेहद दुखद है और मध्य प्रदेश के राजगढ़ से है। मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में जब एक साथ छह अर्थियां उठी तो हर किसी की आग छलक आई। मौत के कुछ घंटे पहले ही सफर में जिंदगी का आखिरी जन्मदिन भी मनाया गया था। राजस्थान के Tonk में तेज रफ्तार ट्रेलर और जीप की भिड़ंत से यह हादसा हुआ है, जिसमें आठ लोगों की मौत हो गई। श्याम खाटू से लौटते समय मरने के कुछ घंटे पहले ही रामबाबू सोनी का जन्मदिन उनके पूरे परिवार ने सफर के दौरान मनाया था। हादसे में मृत रामबाबू सोनी के बेटे नयन ने फूल का गुलदस्ता देकर पिता को बधाई दी थी और कुछ घंटे बाद राजस्थान के Tonk के पास हादसे में दोनों पिता पुत्र के साथ परिवार के आठ लोगों की मौत हो गई। राजगढ़ में जीरापुर के दो चचेरे भाई ललित पिता श्याम सोनी और पवन पिता सुंदरलाल सोनी एक जनवरी को खाटू श्याम के पदयात्रा पर निकले थे। दोनों करीब 25 दिन पैदल चलकर खाटू श्याम पहुंचे थे। उनके खाटू श्याम पहुंचने के बाद परिवार के सदस्य दोनों चचेरे भाइयों को लेने के लिए दो गाड़ियां लेकर राजस्थान पहुंचे। 26 जनवरी को दर्शन करने के बाद पूरा परिवार दो गाड़ियों में वापस लौट रहा था। इस दौरान आगे चल रही गाड़ी के साथ यह हादसा हो गया। Tonk जिले के एनएच बावन पर सदर पुलिस थाने के कुछ दूर पर भीषण सड़क हादसा हुआ था। जयपुर की ओर से आ रही सवारी गाड़ी तूफान को पीछे की ओर से तेज गति से आ रहे ट्रेलर ने टक्कर मारी, जिसमें मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले के एक ही परिवार के आठ लोगों की मौके पर दर्दनाक मौत हो गई। यह हादसा लगभग रात दो बजे हुआ है। मृतकों में तीन पुरुष, दो महिला, तीन बच्चे शामिल हैं, जबकि चार लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें तुरंत ही प्राथमिक उपचार के बाद जयपुर के लिए रेफर किया गया था। तूफान गाड़ी में सवार चालक और एक बालिका सुरक्षित बचे हैं, जिनमें से चालक हादसे के बाद मौके से फरार हो गया है। इस घटना के बाद ट्रेलर चालक भी मौके से फरार हो गया है। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि तूफान गाड़ी ट्रेलर और मजार वाली पुलिया के बीच में फंस गई और चालक निकलकर पुलिया की दीवार पर लटक गया। पुलिस ने क्रेन की मदद से दोनों वाहनों को आगे कर आठ शवों को उठाया, चार घायलों को एक सुरक्षित बची बालिका को बाहर निकाला। घटना में घायलों की हालत नाजुक देखते हुए उन्हें तुरंत जयपुर रवाना किया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।